Hello everyone students, how are you. जब लगा देखने वीडियो, वीडियो ना मिला तुझको पाया। जब लगा देखने वीडियो, वीडियो ना मिला तुझको पाया। और जब देखा यूट्यूब में मिक्सअप का नया वीडियो आया। तो इसमें हम लोगों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें हमारा जो लेटेस्ट Talent Classes की तरफ से जो वीडियो है, mix up preparation video for class seven. Find the value of x. हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। हमें रेशियो भी दिया हुआ है और हमें लॉ ऑफ एक्सपोनेंट के भी क्वेश्चन दिए हैं जिसमें हम एक्स की वैल्यू आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो इसमें देखिए हम लोग करेंगे क्या। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि रेशियो जो ये है, यहाँ पर इक्वल जगह हम प्रोपोर्शन सिंबल भी यूज कर सकते हैं। अगर प्रोपोर्शन सिंबल, प्रोपोर्शन सिंबल लगाओ तो भी आप सॉल्व कर सकते हैं। उसकी जगह हम इक्वल कर लेते हैं। तो ये हमारे जो अंदर के नंबर हैं ये मीन बोलते हैं और बाहर के नंबर को एक्सट्रीम बोलते हैं। तो मीन मीन का मल्टीप्लाई करेंगे और एक्सट्रीम एक्सट्रीम का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमने लिखा fifteen multiply forty equal x multiply twenty five. तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। ये आपका आंसर आ गया। क्वेश्चन दिया है यहाँ एक्स रेशियो नाइन है इक्वल thirty six ratio fifty four है। तो मीन मीन का हम मल्टीप्लाई करेंगे और एक्सट्रीम एक्सट्रीम का मल्टीप्लाई करेंगे। तो x into fifty four equal nine into thirty six. तो नाइन वन जा नाइन, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। तो आपकी एक्स की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स आ गई। क्वेश्चन हमारा एक्सपोनेंट दिया, यहाँ पर हमारा आइडेंटिटी लगती है, यहाँ आइडेंटिटी लगती है ए की पावर एम की होल पावर एन, तो बनी हमारी आइडेंटिटी ए की पावर एम एन। तो हमने क्या किया, सिक्स अपॉन अलेवन और फोर और एट का हमने मल्टीप्लाई कर लिया, इक्वल सिक्स अपॉन अलेवन की होल पावर फोर एक्स। तो हमने क्या किया, फोर से फोर ये हमारा कैंसिल हो गया और हमारा बेस बेस सेम है, तो कंपेयर करें तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एट। ये आपका आंसर आ गया। फिर क्वेश्चन देखिए इसी तरीके, यहाँ पर मल्टीप्लाई है और बेस सेम है लेकिन पावर डिफरेंट है, तो यहाँ पर फार्मूला क्या लगा, ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, जिसे हम लिख सकते हैं लॉ ऑफ आइडेंटिटी के अकॉर्डिंग, लॉ ऑफ एक्सपोनेंट के अकॉर्डिंग ए की पावर एम प्लस एन। तो माइनस थ्री की whole power six plus four equal minus three की होल पावर एक्स। तो सिक्स में फोर ऐड किया टेन, तो एक्स की वैल्यू आपकी क्या आ गई, टेन आ गई।
फिर ये हमारे एफ आई भी कुछ है, ये तो आइडेंटिटी ही एफ आई भी दी हुई है, तो ये क्या बन जाएगी, ए की पावर एम एन, यानी एम और एन का मल्टीप्लाई करते हैं। पावर सेम है, बेस डिफरेंट है, तो इसे हम क्या करेंगे, ए इंटू बी ब्रैकेट में केवल पावर एम, यहाँ डिवाइड लगा तो इसमें हमारा क्या आइडेंटिटी का फार्मूला बनेगा, ए की पावर एम माइनस एन। अब इसे सिंप्लीफाई देखते हैं, इस सिंप्लीफाई करते हैं हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम इसे एक्सपेंड कर देंगे, minus four upon three into minus four upon three. क्यों? क्योंकि यहाँ पावर टू थी, थ्री की पावर थ्री है तो three into three into three, फिर इंटू वन अपॉन फोर की पावर थ्री है, one upon four into one upon four into one upon four. तो ये फोर से हमारा ये फोर कैंसिल होगा, ये फोर से हमारा ये फोर कैंसिल होगा। अब ये माइनस माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो प्लस हो जाएगा, ये थ्री से हमारा ये थ्री कैंसिल हुआ, ये थ्री से हमारा ये थ्री कैंसिल हुआ, यहाँ पर हमारा थ्री वन जा थ्री अपॉन और फोर वन जा फोर, तो थ्री अपॉन फोर हमारा क्या क्वेश्चन आ गया, आंसर आ गया। ये ही तरीका था। फिर two upon three plus three upon four multiply three whole two upon three है, तो बॉडमस रूल के अकॉर्डिंग हम लोग बॉडमस रूल के अकॉर्डिंग अगर बात करते हैं बॉडमस, तो इससे हम लोग क्या करते हैं, बी से ब्रैकेट, ओ से ऑफ, डी से डिवाइड, ए से, एम से मल्टीप्लाई, ए से एडिशन, ए से सब्ट्रैक्शन। तो इससे यहाँ पर मल्टीप्लाई का यूज हो रहा है, तो पहले इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। तो two upon three plus three upon four multiply, ये मिक्स फ्रैक्शन है, सिंपल फ्रैक्शन बनाएंगे, थ्री और थ्री का आप मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन, और न्यूमरेटर में जो नंबर से ऐड कीजिए तो नाइन टू नाइन में टू ऐड किया अलेवन, तो अलेवन अपॉन थ्री, थ्री से थ्री आपका कैंसिल हुआ, इधर आपका टू अपॉन थ्री आया प्लस अलेवन वन जा अलेवन अपॉन फोर, ये और नंबर है, इवन नंबर है, जब कभी ऐसा आपका एलसीएम में मिल जाए फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर की जगह तो आपको एलसीएम निकालना है, तीन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करिए, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री का आप ट्वेल्व में डिवाइड करेंगे फोर आया, तो फोर का न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर टू जा एट प्लस फोर का ट्वेल्व डिवाइड करेंगे थ्री आया, अलेवन का थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, अलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, आप इसे ऐड कर दीजिए, थर्टी थ्री में एट ऐड करेंगे तो फोर्टी वन आया, फोर्टी वन अपॉन ट्वेल्व ये आपका आंसर आया। तो इस प्रकार से आप सिंप्लीफाई क्वेश्चनों को, फाइंड द वैल्यू वाले क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं। आपको इसका सेकंड पार्ट भी मिलेगा। तब तक ले जय हिंद, जय भारत।